Hello traders, welcome to another market analysis video. इस वीडियो में हम लोग डिस्कशन करेंगे निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के बारे में। कल sensex की एक्सपायरी है तो ब्रॉडर मार्केट कैसे लग रहा है। आज निफ्टी ने एक और नया लाइफ टाइम हाई लगाया 24,840 के आसपास, मोस्टली ड्रैग्ड बाय IT. And कुछ चुनिंदा बैंक्स थे आज चले, एसबीआई, एक्सिस, आईसीआईसीआई, कोटक, काफ़ी अच्छा मोमेंटम बैंक में जो है सेकेंड हाफ में कैचअप किया बैंक्स ने। एंड फर्स्ट हाफ से आप लोग देख ही रहे थे कि IT में अच्छा ट्रैक्शन है। मैंने वैसे IT का चार्ट देख के बहुत दिन पहले ही आपको समझा दे दिया था यहाँ पे आ, कि स्मार्ट मनी कैसे एंट्री करती है किसी भी पर्टिकुलर स्टॉक में या फिर इंडेक्स में। तो IT के इंडेक्स में हम लोग हैं यहाँ पे देखिए काफ़ी अनडिस्क्लोज क्वांटिटी यहाँ पे यहाँ पे हर दिन यहाँ पे बाइंग हो रही थी स्मार्ट मनी की तरफ से, आपको समझ में भी नहीं आया। अचानक से टीसीएस का रिजल्ट आता है एंड जो है मार्केट यहाँ से यू टर्न ले लेती। तो यहाँ पे कहीं पे जो है स्मार्ट मनी की एंट्री हो गई थी। मैंने ये सेम एग्जांपल आपको निफ्टी में भी दिया कि जब भी अनडिस्क्लोज क्वांटिटी स्मार्ट मनी इसको जो है एंट्री करनी होती है वो एकदम से नहीं करेगी, सबको डिस्क्लोज करके नहीं करेगी, तो फिर सभी लोग पैसा बना लेंगे। इंस्टीट्यूशंस जब भी यहाँ पे पैसा लगाते हैं ऐसे अनडिस्क्लोज क्वांटिटी धीरे धीरे टेस्टिंग के लिए डालते हैं, फिर एकदम से आके सपोर्ट पे पूरा पैसा लगा देंगे जहाँ पे आप शॉर्ट हो जाएंगे and institutions will be long and they will enjoy all the profits. तो निफ्टी ने आज सेम काम किया है। मैंने लास्ट डे ये सेम एग्जाम्पल के साथ आपको समझाया था मेरे डेली मार्केट एनालिसिस वीडियो में, निफ्टी का एनालिसिस भी किया था उसमें। एंड 24,800 का लेवल भी मैंने मेंशन किया था। देखिए नेक्स्ट टारगेट 25,000, 25,120 की तरफ इशारा कर रही है। इसका एक ही लॉजिक है, एक ही रीजनिंग है, दैट इज IT. IT में ब्रॉडर मार्केट में IT में काफ़ी तेजी है। There is another two to three percent rally left in IT मेरे हिसाब से। एंड ये निफ्टी को भी पच्चीस हज़ार, पच्चीस हज़ार एक सौ पच्चीस, दो सौ तक जाने में हेल्प करेगी। एंड उसके बाद मैं एक मेजर पेनफुल डेंट देख रहा हूँ मार्केट में, उसके बारे में आगे डिस्कस करेंगे। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बार लाइक का बटन दबा दीजिए। Everybody requesting everybody to hit that like button. If you have any queries, any question, comments पे आप पूछ सकते हैं, तुरंत आपको रिप्लाई मिल जाती है। तो टीसीएस का देखिए एकदम प्रॉपर टाइम पे हम लोगों ने निफ्टी IT में जो है रैली कैच किया था यहाँ पे। दैट डे वाज 11 जून, आप यहाँ पे देख सकते हैं। टीसीएस का हम लोगों ने जो है यहाँ पे 11 जून के दिन, देखिए डेट चेक चेक कर लीजिए यहाँ पे, ग्यारह सॉरी इलेवन जुलाई, इलेवन जुलाई के दिन यहाँ पे जो है टीसीएस को हम लोगों ने आइडेंटिफाई किया। जिस दिन टीसीएस बिक रहा था एकदम से लग रहा था कि टीसीएस का रिजल्ट बहुत खराब आने वाला है। एंड यहाँ पे जो है टीसीएस और नीचे जा सकती है। तो उस दिन हम लोगों ने एक बोल्ड कॉन्ट्रा कॉल लिया टीसीएस का 4000 का कॉल ऑप्शन। सब कुछ लॉजिक्स के साथ, रीजनिंग के साथ, चार्ट्स वगैरह आपको शेयर किए जाते हैं प्रीमियम प्लस ग्रुप में। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप जुड़ सकते हैं। एवरी डे बेसिस पे जो है आपको बेहतरीन आइडियाज, स्टॉक पिक्स, इंडेक्स में क्या करना है क्या नहीं करना है, सब कुछ एवरीथिंग आपको जो है यहाँ पे मेंशन की जाती है। तो यहाँ पे देखिए 11 जुलाई के दिन टीसीएस एकदम से गिर रहा था, 3900 के आसपास आ चुकी थी टीसीएस। लेकिन मैंने उसी दिन के लाइव सेशन में मैंने एक चीज आपको कहा था कि जब भी आपको लगे कि रिजल्ट खराब आने वाला है एंड उसके पहले ही मार्केट इसको डिस्काउंट करके बैठ जाए कि रिजल्ट आखिर में खराब ही आने वाला है, तो मार्केट ऑलरेडी नेगेटिव यहाँ पे जो है एक्सपेक्ट करके चल रहा है। तो फ्रेश कोई नेगेटिव रिजल्ट आता है तो मार्केट उसके ऊपर रिएक्ट नहीं करता है, उल्टा अगर थोड़ा सा भी पॉजिटिव रिजल्ट आ जाता है तो मार्केट यूटर्न ले लेता है। तो सेम चीज यहाँ पे डाउ थ्योरी देखिए, सेम डाउ थ्योरी टीसीएस में भी एप्लीकेबल हुई। टीसीएस ने जो है बेहतरीन रैली यहाँ पे शो किया। जो 4000 का जो कॉल ऑप्शन था, 4000 का कॉल ऑप्शन अगर मैं आपको चार्ट्स पे दिखाऊं टीसीएस के ऑप्शन चेन में 4000 का कॉल ऑप्शन अभी तीन सौ बारह रुपए में ट्रेड कर रहा है। Come on, it was recommended at 57 rupees. We have identified with proper logic at 57 rupees. 210 was my final target. As you all know, I have said what logic I use whenever I pick a stock. तो जब भी यहाँ पे स्टॉक मैं पिक करता हूँ, मैं यहाँ पे ये देखता हूँ कि रिजल्ट के बारे में मार्केट क्या सोच रहा है। मार्केट ऑलरेडी नेगेटिव सोच के रखा है, आईटी का रिजल्ट यहाँ पे पॉजिटिव आ सकता था। जितने भी रिसर्च वगैरह हम लोगों ने किए, लग रहा था कि आईटी का रिजल्ट पॉजिटिव आएगा, आखिरकार पॉजिटिव देखने को मिला आईटी का रिजल्ट। एंड देखिए टीसीएस कहाँ पे अभी ट्रेड कर रहा है, ठीक है। तो इन सब के बीच में ही निफ्टी ने आज 24,800 का हाई भी लगा दिया है। निफ्टी आईटी इंडेक्स मेरे हिसाब से एक काफी अच्छे बुल रन में है। थोड़ा और जगह है इसमें इकतालीस हजार, इकतालीस हजार पाँच सौ जाने के लिए, लेकिन हाईली ओवरबॉट है। 80 के ऊपर निफ्टी आईटी का इंडेक्स यहाँ पे ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। तो बी कॉशियस, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ सब कुछ बेच देना चाहिए, लेकिन बी कॉशियस। देखिए निकई में सॉलिड टॉप फॉर्मेशन निकई में देखने को मिला। अगर मैं आपको निकई का चार्ट दिखाऊं निफ्टी से इसको कंपेयर करूं, देखिए निकई भी एक टाइम पे ओवरबॉट पे चल रही थी, निकई पे आपको साढ़े पाँच परसेंट की करेक्शन इमीडिएट बेसिस पे देखने को मिल गया। तो करेक्शन ड्यू है, बजट के पहले हम लोग जा रहे हैं, हाई एक्सपेक्टेशन लेके मेरे हिसाब से बाजार बजट पे जा रहा है। एंड लास्ट 47 बजट्स में 92% का ट्रैक रिकॉर्ड है कि बाजार जो ट्रेंड से जाता है बजट में, जो एक्सपेक्टेशन से जाता है, उसका उल्टा यूटर्न ले लेता है बजट के बाद। So I might be wrong but data यही बोल रहे हैं, आप खुद भी बैक टेस्टिंग कर सकते हैं। तो हम लोग काफी पॉजिटिव बायस लेके बजट में जा रहे हैं। मंगलवार को बजट है, आज थर्सडे है, देखिए थर्सडे का क्लोजिंग कहाँ पे आया है। अब फ्राइडे है, कल पच्चीस हजार चली जाएगी तो कोई बड़ी बात नहीं, लेकिन मंडे को जो ट्रेंड सेट होगा मार्केट में, ध्यान से सुनिए, मंडे को जो भी ट्रेंड सेट होगा, मान लीजिए ये रैली और एक्सटेंड होके पच्चीस, दो सौ पच्चीस, तीन सौ तक भी चली जाती है बाय मंडे, आपको बजट के दिन मार्केट यूटर्न लेता हुआ दिखेगा। तो इसका एक संभावना है, तो डेफिनेटली अपने हेजेस साथ में रखिए। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ, डरा भी नहीं रहा हूँ कि आपको ये भी नहीं बोल रहा हूँ कि यहाँ पे सब कुछ बेच बाच के निकल जाइए, लेकिन प्रोटेक्शन फर्स्ट। मार्केट क्योंकि हर एक पैरामीटर पे आरएसआई देखिए ना, निफ्टी का डेली चार्ट्स पे ओवरबॉट, वीकली चार्ट्स पे ओवरबॉट, मंथली चार्ट पे हम लोग सात महीने से, सेवन मंथ्स, सात महीने से हम लोग ओवरबॉट पे चल रहे हैं यहाँ पे निफ्टी चार्ट्स पे। तो हर एक चार्ट्स पे आपको निफ्टी का जो ये ट्रेंड है ये ओवरबॉट जोन पे जाता हुआ दिख रहा है। तो किसी भी टाइम मेरे को लगता है कि जो आ, निफ्टी का इलेक्शन डे का जो लो था, I I might be wrong, आप लोग ट्रोल भी कर सकते हैं, कोई बात नहीं, गलत हो जाऊंगा तो I will be more than enough happy because investors के पैसे बन जाएंगे इस रैली में। लेकिन मुझे लग रहा है कि ऐसे एक जो है रैली के लिए आपको तैयार हो जानी चाहिए। लॉजिक इज बीस हजार के आसपास का जो जोन है निफ्टी में, बीस हजार दो सौ तीन सौ का ये जो गैप है ये मार्केट ने अभी तक फिल नहीं किया है। बड़ा वाला गैप यहाँ पे अभी तक लेफ्ट ओवर है। तो मेरे हिसाब से बीस दो, बीस दो सौ पचास से लेके बीस पाँच सौ तक का ये जो गैप है ढाई सौ पॉइंट का, ये फिल इसी साल होगा। आई माइट बी रॉन्ग, आप जितना मर्जी ट्रोल करना है आप कर लीजिए, लेकिन स्टे कॉशियस। मेरा कहने का एक ही मतलब है, देखिए हम लोग तो अपना पोजीशन बना के ट्रेड से निकल जाएंगे। आज का पीएनएल भी मैंने अपने ट्विटर पे डाला हुआ है, ठीक है। तो आज का ट्विटर में आप जो है मेरा वेरीफाइड पीएनएल देख सकते हैं। तो हम लोग तो पोजीशन बना रहे हैं, अच्छे तरीके से उसको मैनेज भी कर रहे हैं, लेकिन कहीं ऐसा ना हो आप ब्लाइंडली मार्केट में बुल हो जाए या एकदम से सारे पैरामीटर्स को, सारे चीज़ों को आप यहाँ पे इग्नोर करें एंड अपना पैसा आप खो दें, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है थोड़ा कॉशियस रहिए। Yes there is a chance of twenty five thousand. जो लोग पूछ रहे हैं पच्चीस हजार आएगी क्या, देखिए अभी बस दो सौ पॉइंट दूर है, टेक्निकली एक परसेंट भी नहीं है। चौबीस आठ सौ के निफ्टी पे एक परसेंट का रैली भी नहीं होता है पच्चीस हजार तक जाने के लिए। तो डेफिनेटली येस जा सकती है, लेकिन एज अ ट्रेडर दो सौ पॉइंट का छल मैं इसको कैप्चर करने के लिए मैं नीचे का छः आठ परसेंट का डेंट मैं कभी नहीं एज अ ट्रेडर मैं इसको जस्टिफाई कर सकता हूँ। I can not keep my stop loss at June low and I can not buy Nifty at July highs. So I believe August, September will be the month of correction. I again I am saying this is my personal view. I might go wrong. Educate करने का काम मेरा है, चीज़ों को समझाने का काम मेरा है। आपको कैसे अपना काम काज करना है वो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से आप एडवाइस लीजिए एंड अकॉर्डिंग टू आप उसके साथ जो है मिलके आपको जो सही लगे आप वहाँ पे पैसा लगाइए, वहाँ पे आप ट्रेड कीजिए, ठीक है। कुछ चीज़ें हम लोग चेक करते हैं। सबसे पहली बात, अ, 45 मिनट्स टाइम फ्रेम पे निफ्टी का एक बार हार्मोनिक पैटर्न को चेक करेंगे। हार्मोनिक पैटर्न निफ्टी में जो है यहाँ पे फॉर्म हुआ था, एक अपॉर्चुनिटी दिखी थी, मैंने शेयर भी किया था चार्ट्स। तो हार्मोनिक पैटर्न यहाँ पे निफ्टी में देखने को मिला एंड काफ़ी अच्छा ये प्ले आउट भी हुआ, ठीक है, टारगेट्स अचीव भी हुए। आज जो फ्रेश रैली आई बाजार में, that is only only because of IT. IT is the sole contributor of this Nifty rally, ठीक है। तो ये रैली और एक्सटेंड होके मेरे हिसाब से आईटी जिस तरीके से हम लोगों का एनालिसिस है, आईटी इकचालीस हजार पाँच सौ हो जाए, निफ्टी पच्चीस हजार दो सौ तीन सौ हो जाए, तो एक टारगेट यहाँ पे कंप्लीट हो जाती है। प्लस जितने भी सिग्नल यहाँ पे निकेई से हम लोगों ने लिया है कि जब भी ओवरबॉट जोन पे मार्केट काफी समय तक चली जाती है ना, वहाँ से एक भारी से भारी करेक्शन आपको देखिए, नि-, निकेई ढाई हजार पॉइंट कब निकाल दिया आपको समझ में भी नहीं आया, right. So stay alert right now. मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि सब कुछ बेच देना चाहिए, बट एटलीस्ट मैं आपको ये समझाने की चेष्टा कर रहा हूँ कि जब ये फॉल आएगी बहुत पेनफुल होगी। काफी लोग ऐसे हैं जो मंदी का बाजार आपने, मंदा बाजार आपने देखा भी नहीं है, ठीक है। हम लोगों ने काफी सारा मंदा बाजार देख लिया है, इसके लिए मैं बोल रहा हूँ। खास करके कोविड का बाजार था, रशिया यूक्रेन के टाइम जो इंडेक्स, अ, तीन तीन हजार पॉइंट घट गया, पंद्रह हजार एक सौ पे जो है निफ्टी आ गई। अक्टूबर महीने में काफी फॉल देखने को मिला निफ्टी में, उसके पहले भी जो है काफी अच्छा फॉल देखने को मिला निफ्टी में। तो ये सब कुछ बाजार देखने के बाद मैं अपना तजुर्बा आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। सब कुछ ब्लाइंडली बाई नहीं करना है, सिलेक्टिव स्टॉक्स में रहना है एंड स्टे कॉशियस। मार्केट बढ़ रहा है, बहुत अच्छी बात है देश के इकोनॉमी के लिए एंड स्टॉक मार्केट के लिए बहुत अच्छी बात है, पॉजिटिव है। लेकिन ये कंप्लेन भी है कि निफ्टी बढ़ रहा है, उसके, आ, का, काफी सारे क्लाइंट में, क्लाइंट के पोर्टफोलियो में जो स्टॉक है वो वैसा का वैसा ही है। तो ये ब्रॉडर मार्केट में तेजी नहीं है, कुछ सिलेक्टिव काउंटर्स में तेजी है, कुछ चुनिंदा स्टॉक्स को पिक करके जो है इंडेक्स को ऊपर उठाया जा रहा है। तो इससे बहुत ज़्यादा सावधान रहिए, ठीक है। तो मैंने आपको यहाँ पे एक सीबीसीटी हार्मोनिक पैटर्न ड्रॉ करके दिखा दिया। Now let's come back to, uh, Gann fan. मैंने गैन फैन का भी एग्जाम्पल यहाँ पे कल आपको दिया था कि किस तरीके से एंगल्स का यूज हम लोग करते हैं जब भी, आ, चीज़ें समझनी होती है, हम लोग कैसे एंगल्स का यूज़ करके यहाँ पे जो है चीज़ों को समझते हैं। तो गैन फ़ैन में आ जाते हैं। गैन फ़ैन में जो है इस टॉप का एनालिसिस करेंगे। ठीक है तो टॉप है चौबीस हज़ार दो सौ चौबीस हज़ार आठ सौ चालीस के आसपास eight thirty seven to be precise angle लगा देते हैं उसमें ट्रेंड एंगल 45 डिग्री हुआ तो I am satisfied वहीं से अपना जो है काटा पीटी स्टार्ट हो जाएगा। तो 45 डिग्री कहीं ना कहीं यहाँ पे जो है इस लेवल पे आ रहा है। एंड मार्केट देखिए 45 डिग्री के काफ़ी ऊपर जो है ट्रेड करता हुआ दिख रहा है, गैन स्क्वायर भी लगा देंगे। इसका ये मतलब है मार्केट जब तक वन इस टू वन के ऊपर है everything is positive one is to one के नीचे जैसे जैसे ये 45 डिग्री एंगल को तोड़ने के लिए आ जाए, समझ लीजिए खतरे की घंटी वहीं से बजना चालू है। 45 डिग्री एंगल को कट कर देती है तो पहला टारगेट इसका टू इस टू वन का बनेगा that is already around twenty three thousand जब तक इसके ऊपर है, ये ऊपर ऊपर ऐसे चल नहीं सकता है बिकॉज़ हर एक ट्रेडिंग चार्ट्स में स्टॉक चार्ट्स में एक पर्टिकुलर एंगल का यूज़ होता है, जैसे विलियम डी गैन ने अपने बुक्स में लिखा है तो हम लोग भी उसी को फॉलो करते हुए, जो सीखा है उसी को प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करते हुए, ये एंगल जो मेरे को निफ्टी का दिख रहा है ना, ये खतरनाक तरीके से एक स्टीप एंगल बना हुआ है। ठीक है तो जिस दिन ये 45 डिग्री एंगल के नीचे आएगी निफ्टी, त्राइमाम त्राइमाम होगा बुल्स में, आप खरीदते रह रह जाइएगा, यहाँ पे आप खरीदने का चांस ढूंढते रह जाएगा, आपको मौका ही नहीं मिलेगा। अब जहाँ पे आप खरीदेगा वहीं से मार्केट पाँच छह सौ पॉइंट नीचे मार देगा, फिर आप बाई करिएगा, फिर नीचे पाँच सौ छह सौ पॉइंट मार देगा। तो ये होता है मंदा बाजार। तो उससे अच्छा है कि अभी जो आपके पास क्वांटिटी है उसको हेज कीजिए, कॉशियस होके ट्रेड करिए। अगर आपने दो कॉल लॉन्ग रखा है तो उसके अगेंस्ट में चार कॉल बेच के भी रखिए ऊपर का, ताकि प्रीमियम अभी आपको अच्छा मिल रहा है, बाद में अगर मार्केट नीचे आता है तो आपका एटलीस्ट कवर कॉल रहेगा, या फिर किसी स्टॉक में आप लॉन्ग है, वो अगर एफ एंड ओ में है स्टॉक तो उसका पुट ऑप्शन भी आप हेजिंग के तौर पे आप उसका प्रोटेक्शन भी रख सकते हैं। मेरा काम है आपको अवेयर करना, डराना नहीं, बिकॉज कुछ चीजें चार्ट्स पे दिख रही है जो सही नहीं है। हम लोगों ने इतने साल के एक्सपीरियंस के बाद ऐसा आरएसआई ओवरबॉट का चार्ट मैंने नहीं देखा है कि आरएसआई भी ओवरबॉट हो, पीसीआर भी ओवरबॉट हो, ज्ञान थ्योरी में भी यहाँ पे सेलिंग का सिग्नल आ जाए, मर्क्यूरी मार्ट्स का रिवर्सल सिग्नल भी आ जाए, लेकिन फिर भी मार्केट वन इस टू वन एक एक बार करके जो है हर रोज नया लाइफ टाइम हाई लगा रहा है। तो निकई के बाजार में भी ऐसा ही हुआ था, लेकिन निकई देखिए कितना फ्रेश टॉपिंग आउट के सिग्नल इसने दे दिए, एकदम से चार पांच ट्रेडिंग सेशन में छह परसेंट निकई ने निकाल दिया। तो जितना ये चढ़ेगा स्टीपली उतना ही स्टीपली नीचे आएगा, ये बाजार का नेचर है। एंड ये कोई स्टॉक नहीं है, ध्यान रखिए ये निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स है, तो इंडेक्स को इतना आसान नहीं है इतना ऊपर ऊपर रखना जब सब कुछ खराब दिखे, फ्रॉथ बन रहा है मेरे हिसाब से चुनिंदा काउंटर्स में बने रहिए, ठीक है। तो निफ्टी का एनालिसिस कल के लिए वही है आपका 25,000, 25,200, ये ऊपर के लेवल्स के मेरे हिसाब से फिबोनाची एक्सटेंशन नंबर है। नीचे जब तक 24,500 ये आपको शॉर्ट करना ही है, ऐसा अगर आप माइंडसेट लेके आओगे मार्केट में तो मैं आपको कुछ हेल्प नहीं कर पाऊंगा। लेकिन आप लेवल्स पे काम करके वेट करते हैं then definitely you will get a lot of help from my side. 24,500 इस लेवल का वेट कर जाइए, इसके नीचे ही आपको अच्छा खासा शॉर्ट ट्रिगर बनेगा, अदरवाइज नहीं आएगा। बहुत शॉर्ट करने का लेवल अभी है नहीं मार्केट में, मार्केट को थोड़ा 1-2% और ऊपर जाने दीजिए, ठीक है। फिर आप देखिएगा कि किसको बोलते हैं शॉर्ट करना। तो फिलहाल ऊपर ऊपर रहिए, क्वांटिटीज कम रखिए अगर आप तेजी नहीं कर सकते। जैसे मैं पर्सनली मैं तेजी नहीं कर सकता, मैं कॉल बेच के पैसा कमा सकता हूँ, मैं पुट लेके पैसा कमा सकता हूँ, मैं कॉल खरीद के या फिर पुट बेच के मेरा जिंदगी में कभी पैसा नहीं बना है, 9 साल का ट्रैक रिकॉर्ड है। तो मैं जो काम कर नहीं सकता, जिस काम में मैं कंफर्टेबल नहीं हूँ, मैं करता नहीं हूँ, सिंपल सी बात है। मार्केट को ऊपर जाने दीजिए, 25,200, 25,000 ये एक रेंज बन रहा है अकॉर्डिंग टू निफ्टी आईटी भी। यहाँ पे जो है निफ्टी आईटी का चार्ट देख के भी इकचालीस हजार, इकचालीस पाँच सौ का रेंज दिख रहा है। हाईली ओवरबॉट है, 83 पे आरएसआई चल रहा है बॉस। जो भी हम लोगों ने फंडामेंटल टेक्निकल सीखे हैं, मार्केट सारे पेशेंट्स को टेस्ट कर लिया है, मतलब हर एक पैरामीटर में मार्केट जो है हम लोगों को गलत साबित कर दिया है। इंडिया भी धीरे धीरे वही साढ़े चौदह पंद्रह के रेंज पे बढ़ रही है, 16 के ऊपर जाएगी तो मैंने पहले भी बोला है कि ब्रेकआउट है। एंड कल मेरे हिसाब से फ्राइडे का डे है, sensex 82,000, Nifty 25,000, bank Nifty 53,000, 54,000 भी हो जाए, कौन क्या बोल सकता है। तो ये जो लास्ट छलावा है, ये जो लास्ट छल है मार्केट का, इसको कंप्लीट करने दीजिए। मेरे हिसाब से ऊपर में फिफ्टी फोर थाउजेंड तक के लेवल्स एक बार बैंक निफ्टी में भी अगर आपको देखने को मिले तो मिल सकते हैं। बजट के दिन हो, कल हो जाए, मंडे को हो जाए, किसी भी दिन हो जाए, बैंक निफ्टी एक बार और लाइफ टाइम हाई मेरे हिसाब से लगाने के लिए तैयार हो रही है, ठीक है। तो sensex में आ जाते हैं, कल sensex की एक्सपायरी है। देखिए एक्सपायरी पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आपको डेली ट्रेडिंग देखिए, डेली चार्ट्स अलग होते हैं, पोजिशनल चीज़ें अलग होते हैं। मैं जो आपको बोल रहा हूँ कि निफ्टी इसी साल के अंदर वापस फोर्थ जून के लोस को टेस्ट करने आ सकता है, ये मेरा पोजिशनल व्यू है। अब यही व्यू सुन के आप कल पुट लेके बैठ जाइएगा तो क्या आपका पैसा बनेगा? नहीं बनेगा, ठीक है। तो थोड़ा अपना कॉमन सेंस का यूज करिए। मेरे हिसाब से कॉमन सेंस जितना आप यूज करेंगे, जितना चीज़ों को कॉन्ट्रा व्यू से देखेंगे, प्लेन वेनिला नहीं सोचेंगे, उतना ही आपका मार्केट में लॉन्जिबिलिटी बढ़ेगा।
चलिए sensex, sensex का देखिए सिंपल है लेवल, नीचे में इक्यासी दो सौ, ऊपर में इक्यासी चार सौ मार्क करके रखिए। बीच में कुछ नहीं होगा, टाइम पास होगा, सिर्फ प्रीमियम मीटिंग होगी। जैसे ही ब्रेकआउट आएगा 81,400, ये कंफर्मेशन है, नीचे में ब्रेकडाउन सपोर्ट 81,200 का है according to the latest price action. Breakdown अगर आता है तो मॉर्निंग में ही ये कंफर्म कर देगा कि ब्रेक करना चाहता है। मॉर्निंग से ही आपको, अ, sensex एकदम से ब्रेकडाउन करता हुआ दिखेगा। In that case 81,200 will be a support if it's, uh, broken, then definitely 81,000, 80,800, 80,500 तक एक सपोर्ट लेने मार्केट जा सकती है। अब ऊपर में खुला नीला आकाश है, कहाँ पे जाएगी नहीं मालूम। 81,400 ये अपना अपर बैंड है, इसको ब्रेक करे तो आज का टॉप इक्कीस पाँच सौ पचास, इक्कीस आठ, सॉरी, इक्यासी हजार पाँच सौ पचास, इक्यासी हजार आठ सौ, बिरासी हजार, ठीक है। निफ्टी में वही ध्यान रखना है, कुछ चीज़ें जो मैं आपको समझा रहा हूँ उसको ध्यान से समझिए। एंड जो भी मैं आपको व्यू दे रहा हूँ ये मेरा short term long term view है, ये नहीं कि कल ही जाके आपको सब कुछ एकदम बेचबाज देना है, नहीं, बढ़ने दीजिए। जय देखिए बेयर्स का कुछ और प्लान हो सकता है, बेयर्स यहाँ पे अब गिव अप कर दिया है, बेयर्स को पैसा अपना संभालना है। आप पुट जो खरीदते हैं वो खरीद के आप बेयर नहीं बनते। कॉल आप शॉर्ट करके, हम लोग शॉर्ट करके पैसा बनाते हैं। आज भी मार्केट ऊपर गई लेकिन ऑलरेडी हम लोगों ने कॉल शॉर्ट करके पैसा बना लिया। आज जो मैंने टेलीग्राम पे डाला है, ट्विटर पे, कॉल शॉर्ट करके पैसा बनाया। कॉल शॉर्ट करने वाला बेयर होता है, पुट बाई करने वाला एक्चुअली बुल होता है, जिसको डर है तो वो प्रोटेक्शन लेता है, ठीक है। तो इस भ्रम में मत रहिए कि आप पुट लेते हैं इसका मतलब बहुत बड़े मंदोरिया है, आप खरीद रहे हैं कुछ, ये समझिए। You are not selling something. Short करना मतलब बेचना होता है, आप खरीद रहे हैं, ठीक है। तो भ्रम में मत रहिए, मार्केट में रियलिटी में रहिए। मार्केट हमेशा आपको धीरे धीरे यूफोरिया के बाद रियलिटी चेक देता आया है, वो चाहे थर्ड जून का एग्जिट पोल हो या फिर लास्ट ईयर रशिया यूक्रेन का वो जब वॉर स्टार्ट होने वाला था, टीवी वाले बहुत बड़ी बड़ी बात करते थे कि अरे वॉर नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, पैसा लगाइए, इंडियन मार्केट में क्या इफेक्ट आएगा। आपने देखा साढ़े अठारह हज़ार का निफ्टी कैसे देखते देखते पंद्रह हज़ार पे आ गया था। तो बहुत लोग बहुत कुछ बोलेंगे, सबका बात आपको नहीं सुनना है, खुद रिसर्च करना है, सीखना है। आपको जो रैशनल लगे, आपको जो ठीक लगे उसी काम को आप करिए। मैं हमेशा बोलता हूँ I am comfortable in something, I will personally do that. वो चाहे मेरा बैंक के लिए अच्छा नहीं हो, वो चाहे मेरे डीमैट अकाउंट के लिए अच्छा नहीं हो, अगर मैं कंफर्टेबल हूँ मैं करूँगा, मैं रिस्क लूँगा। वैसे ही मैं एक और बात भी बोलता हूँ, आप जो नहीं है, जो आप नहीं कर सकते, वो बनने की चेष्टा भी मत करिए।
तो जो मैं हूँ, जितना मेरा कैपेसिटी है उसके अकॉर्डिंग मैं उड़ता हूँ, उसके अकॉर्डिंग मैं अपना काम करता हूँ, पैसा बनाता हूँ, लॉस करता हूँ, सिंपल सा बात है। तो जो आप नहीं है वो बनने की चेष्टा ना करें, जो आप कर सकते हैं, जिस काम में आप कंफर्टेबल है वो काम कीजिए, पैसा जरूर बनेगा, ठीक है। फिबोनाची रिट्रेसमेंट में निफ्टी का जो मेन रिट्रेसमेंट दो ड्यू है वो एक आपका आता है चौबीस हजार के आसपास, दूसरा आपका आता है तेईस पाँच सौ, तीसरा फिफ्टी परसेंट रिट्रेसमेंट इस करेक्शन का, जैसे हम लोगों ने निकई में देखा, निकई को भी हम लोगों ने यहाँ पे फिबोनाची इसका भी निकई का भी निकाला है Fibonacci. And shorter time frame पे लेंगे तो इसका भी जून या फिर uh, जो है जून से ही लेते हैं, शॉर्टर टाइम फ्रेम से ही लेते हैं यहाँ पे। तो शॉर्टर टाइम फ्रेम पे सेवनटीन जून का लो यहाँ पे लिया है अड़तीस हज़ार के आसपास, सैंतीस हज़ार नौ सौ का, वहाँ से बयालीस हज़ार चार सौ का हाई को जो है मैच किया है। तो फिफ्टी परसेंट रिट्रेसमेंट पे देखिए निकई भी आ चुकी है। तो ऐसा नहीं है कि बाजार एक तरफा यहाँ पे चढ़ती रहेगी, बाजार का यही नेचर है ना, बाजार चढ़ेगी, थोड़ा नीचे आएगी, फिर चढ़ेगी, फिर नीचे आएगी। एक तरफा आप ऐसे बाजार को कभी नहीं देखेंगे। ऐसा अगर ऐसा चलते रहा, आप सोचिए जो इस लेवल पे बाई किया है वो कब प्रॉफिट बुक करेगा, तो ये बिल्कुल इलॉजिकल है, ठीक है। वो कहीं ना कहीं पे तो प्रॉफिट अपना बुक करेगा, तो जहां पे भी वो प्रॉफिट बुक करेगा, जैसे निकई में, निकई में यहाँ पे लोगों ने पैसा लगाया, यहाँ पे लोगों ने पैसा लगाया, यहाँ पे लोगों ने पैसा लगाया, तो 42,400 उन लोगों को दिखा कि अच्छा ओवर वैल्यूड है अभी मार्केट, चलो प्रॉफिट बुक करते हैं। So they they must have book profit, तभी यहाँ पे 50% की रिट्रेसमेंट आपको निकई में देखने को मिली। तो सिंपल प्लेन वेनिला नहीं सोचना है, थोड़ा कॉन्ट्रा व्यू रखना है। मार्केट में भी सेम ये सब चीजें मार्केट में भी चलती रहती है। अगर मैं इन सबको कनेक्ट करूं तो बाईस आठ सौ, तेईस हज़ार दो सौ, तेईस पाँच सौ एंड चौबीस हज़ार, ये जो करेक्शन है ड्यू है, अभी भी कभी भी आ सकता है, किसी भी वक्त आ सकता है। मोस्टली एक दो हफ्ता वेट करना हो सकता है, लेकिन अगस्त सितंबर के महीने में I am very hopeful that we are not going to make money making long trades, we are going to make money by shorting this market. I am very hopeful and wishful about this. I might go wrong, but I think ये करेक्शन मार्केट में ड्यू है, तो अकॉर्डिंगली आप भी कामकाज कीजिए। आज का डे हाई चौबीस हज़ार आठ सौ चालीस का ही है, यहाँ पे वही आपका रेजिस्टेंस लेवल है, उसके ऊपर मार्केट है तो सेम ब्लू स्काई जोन पे, खुले नीले आकाश पे है, कहीं पे भी जा सकती है। तो ऑन द अपसाइड 24,920, 24,920 के बाद 25,000 एंड 25,120, 200, ये मेरा लास्ट रिसोर्ट है निफ्टी के लिए, क्योंकि जब तक आईटी में जान है निफ्टी में जहान है, निफ्टी चलते रहेगी, इसको कोई नहीं रोक सकता है डेली लाइफ टाइम हाई लगाने के लिए। लेकिन ये अभी लास्ट लेग ऑफ बाइंग में आ चुकी है, ठीक है।
तो मेरे हिसाब से ये लेवल्स रहेंगे। नीचे में आपको ध्यान रखना है, देखिए कल के इंट्राडे के लिए 700 का लेवल इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे एक एम जैसा पैटर्न दिख रहा है तो हो सकता है 700 के नीचे इसका कंफर्मेशन आ जाए, तो यहाँ से एक शॉर्ट सेलिंग सिग्नल जनरेट हो जाए। 24,600, 24,520, 480 एंड इवेंचुअली 500 को ब्रेक करेगा, तो हम लोग भी लॉन्गर टाइम फ्रेम पे शॉर्ट करने का ही चेष्टा करेंगे। लेकिन कल मेरे को ये होता हुआ नहीं दिख रहा है, टू बी वेरी ऑनेस्ट। कल का मेरा बायस बुलिशनेस बरकरार है मार्केट में कल के लिए एंड मंडे के लिए खास करके। ट्यूसडे से जो है तांडव है आपको देखने को मिलेगा मार्केट में, तो उसके लिए तैयार हो जाइए। अगर ट्यूसडे नॉन इवेंट बन जाता है तो नेक्स्ट वीक मार्केट को ये लोग रोक के रखेंगे। उसके बाद फर्स्ट वीक ऑफ अगस्त से आप देखिए मार्केट का ये लोग क्या हाल करते हैं। अगर ये पूरा जुलाई रोक के रखते हैं तो डेफिनेटली ये स्टार्ट हो जाएगी अगस्त के महीने से। रोक नहीं सकते आप मार्केट को, एक तरफ ऐसे खींच के लेके जा नहीं सकते हैं, आपको करेक्शन चाहिए। यही हम लोगों ने टेक्निकल पे सीखा है ना, यही तो चीजें हैं जो हम लोगों ने पैसा खर्च करके, टाइम खर्च करके, पैसा मार्केट में गवा के सीखा है कि price action matters the most. अभी का प्राइस एक्शन ऐसा है और ये नीचे भी नहीं आना चाहती है, तो ऐसा प्राइस एक्शन अगर है तो हम लोगों ने हिस्ट्री में ये भी देखा है कि ऐसा अगर मार्केट ऊपर गया तो ऐसा नीचे भी आया है। ठीक है, तो ये मार्केट का नेचर है। मेरे हिसाब से इसको ध्यान में रखिए एंड कॉशियस रहिए। हर जगह पे भी आपको यहाँ पे अभी अपॉर्चुनिटीज नहीं मिलेगी, आपको हर जगह पे बाइंग की अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेंगे, कुछ सिलेक्टिव काउंटर्स रहेगा वो चलेगा। एंड बस यही बोलना चाहता हूँ, बाकी आपकी मर्जी, आपका पैसा। वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन दबा दीजिए। Each and everything we discuss we share with our premium community, चाहे वो टीसीएस का कॉल ऑप्शन हो जो सही टाइम पे हम लोगों ने दिलाया, या फिर चाहे बीपीसीएल हो, या फिर बैंक निफ्टी का कॉल हो, या फिर निफ्टी का कॉल हो। निफ्टी का कॉल का तो कुछ बोलना नहीं है, मेंबर्स कमेंट्स में बताएंगे। अगर सच में आप finostat फैमिली के मेंबर हैं, अगर आपने आज प्रॉफिट बनाया है निफ्टी कॉल खरीद के, डेफिनेटली आप कमेंट्स में बता दीजिए, अदरवाइज आप ट्रेडर है ही नहीं फिर। अगर आज के बाजार में भी इतना clear plain vanilla conviction share करने के बाद भी अगर आपका पैसा नहीं बना है कॉल ऑप्शन में, I am very sorry to say market आपके लिए नहीं है। मैं सारे मेंबर्स को बोल रहा हूँ। क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि सिंपल लॉजिक के साथ हम लोगों ने साढ़े नौ बजे से ही चीजों को भाप लिया था कि यहाँ पे मार्केट आज नीचे नहीं जाने वाला है बॉस, गैप डाउन खुला है, ये ऊपर आने वाला है। एक दो कैंडल ड्रामा करने के बाद आपने देखा कि निफ्टी कैसे कैसे जो है अपसाइड के रैली लगा दी है। चौबीस हजार पांच सौ पचास का कॉल दिया था, उसका वैल्यू देखिए अभी कितने में बंद हुआ है, सिर्फ वो चेक कीजिए। चौबीस पांच सौ पचास का कॉल ऑप्शन साढ़े नौ बजे पे दिया हुआ था, thirty seven rupees, thirty six rupees पे, वाह। और एक बार नहीं, ये आपको दो बार तीन बार मौका दिया इसी प्राइस पे बाई करने के लिए। अब किसी प्राइस, किसी अगर अपने किसी भी जगह पे यहाँ पे बाई किया होता है या फिर यहाँ पे बाई किया होता है, दोनों टाइम आपको प्रॉफिट मिला। एक आपको यहाँ पे प्रॉफिट मिला, यह आपका ऑलमोस्ट थर्टी सिक्स रुपीज से वन फिफ्टी टू, ऑलमोस्ट तीन सौ परसेंट का गेन।
अगर चलिए आपने मॉर्निंग का रैली भी मिस कर दिया, सेकेंड टाइम जब हम लोगों ने बताया कि यहाँ से और तेजी आ सकती है तो आपने यहाँ पे बड़ा प्रॉफिट किया, दैट इज सात सौ परसेंट, सेवन हंड्रेड परसेंट निफ्टी में मिलना बहुत मुश्किल है बॉस। अगर आपने पैसा आज कमा लिया, कैपिटल को बचा लीजिए, कुछ दान कर दीजिए, कुछ विड्रॉ कर लीजिए, अच्छा खासा कैपिटल आपका बन चुका है। एंड ये सब चीज़ें हम लोग Finostat Premium Community में डिस्कस करते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आ, पिन कमेंट्स में भी लिंक आपको मिल जाएगा, वहां से डायरेक्टली आप ज्वाइन कर सकते हैं। Credit card, debit card, PhonePe, UPI, web dot fan connect dot com आपको लिंक मिल जाएगा। एंड, uh, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा। ज्ञान स्क्वायर के बारे में, ज्ञान थ्योरी के बारे में काफ़ी सारा चर्चा हम लोगों ने किया है। आई बटन पे क्लिक करेंगे उसके बारे में ज़्यादा डिटेल्स में जानने के लिए, ठीक है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, web dot fan connect dot com. अगर आपको डेली कम्युनिटी के साथ जुड़ के ऐसे चीज़ें, ऐसे अपॉर्चुनिटीज़, ऐसे आइडियाज़ आपको अगर मिस नहीं करना है, कम ट्रेड करके अच्छा खासा मुनाफा कमाना है, स्ट्रेस कम, आ, पेन कम होगा, लॉस कम होगा, प्रॉफिट्स के चांसेस ज़्यादा होंगे। क्यों? क्योंकि हम लोग हर समय ट्रेड करने में बिलीव नहीं करते। वी नो अ थ्योरी कब ट्रेड नहीं करना है, बस इतना अपने को मालूम है, कब ट्रेड नहीं करना है, कब ट्रेड में एंट्री करके बैठ जाना है, तब पैसा बन जाता है, ठीक है। लाइफ टाइम में ऑफर भी है, वो देख लीजिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में कूपन कोड है nifty24K। आ, जैसे जैसे निफ्टी बढ़ रहा है, मेरे को लगता है कूपन कोड को भी चेंज करके निफ्टी 25 के कर देना पड़ेगा, बिकॉज ऐतिहासिक कूपन कोड बनने वाला है निफ्टी 25 के, उसके बाद तो 25 के आपको दिखने से रहा मार्केट में। Anyways, jokes apart, monthly quarterly plan भी है, ये भी आप चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो एक बार लाइक का बटन दबा दीजिएगा। Thank you so much guys, thanks for watching. फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।